मान लो कोई ऐसा पर्सन, क्योंकि बहुत सवाल आते हैं ऐसे कि पैनिक अटैक से, स्ट्रेस से, anxiety se heart attack होगा कि नहीं होगा। नहीं होगा, ठीक है। आपको मान लो 50 साल की उम्र में या 25 साल की उम्र में, 30 साल, 40 साल की उम्र से आपको रेगुलर इंटरमिटेंट बीच बीच में पैनिक अटैक होते हैं। अब panic attack is stressful over the heart. Panic attack is just like कि आपके सामने शेर आ गया या एकदम से आपकी गाड़ी के सामने कोई दूसरी गाड़ी आ गई, एक्सीडेंट हुआ नहीं लेकिन आपकी दिल की धड़कन तो बढ़ गई ना, धक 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 तो हो गया। So that is all. Panic attack is stressful on the heart. But अब वो आपका हार्ट उस स्ट्रेस को उठा पाएगा कि नहीं, बस ये बात है। एक panic attack is just like a high intensity exercise, right? जब अगर आप दौड़ के तेज दौड़ गए, धड़ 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 तेज दौड़ के सीढ़ी चढ़ गए या तेज दौड़ गए, that is equivalent to a panic attack. अब जितनी देर पैनिक अटैक उतनी देर तेज दौड़ना। So <clears throat> panic attack will not cause a heart problem और heart attack unless and until panic attack constantly नहीं चल रहा। अगर कोई आदमी लगातार पैनिक में है 24 घंटे लगातार, तो yes that is a risky thing. लगातार अगर कोई पैनिक में मेरे को कुछ हो जाएगा, मेरे को कुछ हो जाएगा, तो उसको बेहोशी की, नींद की दवा देनी पड़ जाती है। भाई रिलैक्स करो, क्योंकि that is equivalent to a तेज दौड़ना हार्ट पे। अब एक आदमी को 25 साल की उम्र से या बचपन से या बीच बीच में 70 साल में कहीं भी पैनिक अटैक होने शुरू हुए। अब उस पेशेंट के हार्ट की कंडीशन कैसी है, उसके फैमिली हिस्ट्री कैसी है, कोलेस्ट्रॉल कैसा है, हार्ट की नसों में ब्लॉकेज है क्या, हार्ट में बीपी है क्या, स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है क्या, वाल्व लीकेज है क्या, 150 और कारण है जो इंपॉर्टेंट है असेसमेंट करने वाले कि वो पैनिक अटैक के टाइम वाला स्ट्रेस उसका हार्ट हैंडल कर पाएगा कि नहीं। और आज अगर आपको 20, 25, 30 साल की उम्र में पैनिक अटैक शुरू हुए हैं तो 10 साल के बाद आप बाकी चीजें, बाकी लाइफस्टाइल कैसे जीते हो, वो, वो फैक्टर मैटर करेगा कि 10 साल के बाद आपका हार्ट वही पैनिक अटैक जो 10 साल पहले झेल पाया था, 10 साल के बाद झेल पाएगा कि नहीं। तो पैनिक अटैक के वजह से हार्ट अटैक नहीं होगा, बट पैनिक अटैक एक ट्रिगर हो सकता है अगर आप अपने लाइफस्टाइल का ध्यान नहीं रख रहे तो, है ना। So panic attack will never cause a heart attack, right? मगर जिस प्रकार गाड़ी चलाने से कभी टायर नहीं फटता, अगर टायर फटना होगा तो गाड़ी चलते हुए फटेगा, है कि नहीं? पर उसका मतलब ये नहीं कि गाड़ी नहीं चलाओगे। So those are the things which you need to understand.